हाय नमस्कार, मेरा नाम दिनेश है और आप देख रहे हैं Toksiya Training यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोकेशन एनिमेशन माप के बारे में। दोस्तों, एडिटिंग में हमारे को बहुत बार ज़रूरत होती है एनिमेशन माप की। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लो कि हम कोई भी फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं या फिर मान लो कोई सीरियल की कर रहे हैं या फिर कोई न्यूज़ के लिए भी हमारे को एनिमेशन ग्राफिक बनानी होती है, तो उसमें बहुत बार हमारे को Animation Location Map की ज़रूरत होती है। या कोई फिल्मों में जैसे मान लो कि कोई चोर चोरी करके जा रहा है, फिर उसको जैसे पुलिस वाले या फिर उसको अटैक करते हैं कि एक बार तो मतलब कोई फ्लाइट या फिर कोई गाड़ी, सार, साइकिल कुछ भी उसका सीन दे देते हैं। फिर जैसे मान लो वो कंप्यूटर में देखते हैं कि इस टाइम में सेम करंट लोकेशन पर वो कहाँ पर जा रहा है, तो वो गाड़ी का सीन आता है। तो ऐसे करेक्ट एनिमेशन माप बनता है। तो आप एनिमेशन माप है जैसे दिल्ली, बम्बई, जयपुर या फिर आप अपने गांव का भी माप बना सकते हो। माप ऑटोमेटिक आपको बनाया बनाया मिलता है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको अपना नाम डालना होता है। जो भी गूगल लोकेशन के अंदर जितने भी माप ऑलरेडी क्रिएटिविटी है क्रिएट किए हुए हैं, वो सारे माप आप यूज़ ले सकते हो। आपको ऑनलाइन वेबसाइट के बारे में बताता हूँ जिससे आप बिल्कुल फ्री में अपना खुद का एनिमेशन माप बना सकते हो, मनपसंद की लोकेशन अटैच कर सकते हो, मनपसंद का जैसे मान लो आपको बहुत सारे लोकेशन के अलग अलग आइकन होते हैं वो यूज़ कर सकते हो, उनमें अलग अलग कलर यूज़ कर सकते हो और उसके अंदर आप फ्लाइट का सीन ले सकते हो, गाड़ी का सीन ले सकते हो, बाइक का ले सकते हो, शिप का ले सकते हो, चाहे जैसी आप लोकेशन अटैच कर सकते हो। तो ये सारी प्रोसेस जानने के लिए वीडियो एंड तक देखते रहिए और कुछ नई जानकारी सीखते रहिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे इस घंटी बेल को जरूर दबा लीजिए ताकि एडिटिंग से रिलेटेड आपको काफ़ी वीडियो इस चैनल पर मिलती रहे। तो फिर शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र को ओपन करना होगा और उसमें आपको पिक्सट्रामाप डॉट कॉम लगाना होगा। इसकी लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगी। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको पहली बार ओपन करते हो तो आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन के अंदर आप अपनी जीमेल और पासवर्ड लगा सकते हो, चाहो तो आप फेसबुक, ट्विटर से भी इनको लॉगिन कर सकते हो। जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो फर्स्ट ही फर्स्ट में यहाँ पर आपको जो भी प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो उसका नाम देना होता है। नाम एक्स वाई जेड आप कुछ भी दे सकते हो। मैंने यहाँ पर Toksiya Training अपने यूट्यूब चैनल का नाम दे दिया है। तो यहाँ पर हमारा एक नया प्रोजेक्ट बन जाएगा। तो जैसे ही हमारा आएगा तो ये देखो यहाँ पर अपलोड फोटो के लिए बोल रहा है। अगर आपको यहाँ पर कोई फ़ोटो लगाना चाहते हो अपनी लोकेशन की, या फिर आप अपनी जो लोकेशन में दिखाना चाहते हो तो यहाँ से सिंपल अपलोड कर सकते हो, ये नॉर्मल है। नहीं तो आपको क्या माप पर आना है। जैसे आप माप पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर माप आ चुका है और यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो आपको देखो यहाँ पर एक मिनट क्लिक करता हूँ तो अलग अलग माप मिल जाते हैं, अलग अलग कलर मिल जाते हैं। इनको चाहो तो आप यूज कर सकते हो। चलो मैं इसको वापस बंद कर देता हूँ। मैं यहाँ पर आपको मोबाइल से सिखा रहा हूँ तो इसमें क्या थोड़ी स्क्रीन की प्रॉब्लम है। सबसे पहले आपको यहाँ पर लोकेशन को डालना होगा, मतलब कौन सी सिटी का नाम डालना चाहते हो, जहाँ से जहाँ आप जाना चाहते हो। चलो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर हमारी राजधानी है जयपुर, तो मैं जयपुर को ही लगाता हूँ, जयपुर। तो जयपुर आया। उसके बाद में यहाँ से मैं इसको सर्च करता हूँ। तो जैसे ही मैं सर्च करता हूँ तो देखो यहाँ पर हमारे पास आईडी आ चुका है जयपुर इंडिया। तो मैं इसके ऊपर टिक कर देता हूँ। जैसे ही टिक करता हूँ तो एक मिनट देखो ये आ चुका है। तो यहाँ पर आपको ऐड करना होता है, तो ऐड किया। तो अब देखो जयपुर इन पर लोकेशन पर ऑटोमेटिक आ चुका है। इसका ये जो कलर है तो इसका कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। जो कलर चेंज करने के लिए आपको सिंपल जो ये है तो इसका कलर देखो यहाँ पर आना है। जो भी कलर आपको लेना है वो कलर सिंपल यहाँ से आप ले सकते हो। चलो मैं यहाँ पर ग्रीन कर दिया। अगर ये जो लोकेशन का टिक है तो इसको भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसके लाने के लिए देखो यहाँ पर आपको टिक करता हूँ तो ये अलग अलग तरह के आपको मिल जाते हैं। जो भी आपको लोकेशन पिन चाहिए या फिर ऐसा चाहिए या ऐसा चाहिए, जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। तो उसके बाद में यहाँ पर है सिलेक्ट नेक्स्ट मोड travel, यानी आपको कौन सी गाड़ी चाहिए, प्लेन चाहिए तो वो आ गई। तो यहाँ पर आपको जो भी चाहिए वो चीज़ ले सकते हो। चलो हम यहाँ पर जयपुर एयरपोर्ट से एक फ़्लाइट को सिलेक्ट कर लेते हैं। ओके किया। और उसके बाद में आपको फिर क्या है कि माउस थोड़ा घूम रहा है तो थोड़ा वापस चलते हैं। अब हमारे को जयपुर से जाना कहाँ है, तो हम यहाँ पर मुंबई कर देते हैं, जयपुर टू मुंबई। और ये हमारे पास ये सिटी आ चुकी है तो इसको भी मैं यहाँ से ऐड कर देता हूँ। तो ये हमारे पास मुंबई आ गई है। इसके अंदर भी लोकेशन हमारी यहाँ पर इस टाइप का आ चुका है। यहाँ पर हमारे को मुंबई से एक गाड़ी को लेते हैं और मुंबई से अब आगे हम जाते हैं, वापस जयपुर डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ से वापस जयपुर, तो यहाँ से इसको मैं ऐड किया तो ये ऐड हो चुका है। और उसके बाद में आप यहाँ से चाहो तो और भी लोकेशन डाल सकते हो। फ्री वाले में आप दस लोकेशन को अटैच कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको आपको क्या देखने के लिए यहाँ पर व्यू पर करना है। तो व्यू वाले ऑप्शन पर जैसे आप करोगे तो ये कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कन्वर्ट हो रहा है,
उसके बाद में यहाँ पर आपको इसकी लोकेशन मिल जाएगी।
तो ये कन्वर्ट हो चुका है। अभी देखो यहाँ पर हमने जयपुर डाला था फर्स्ट में, तो यहाँ पर ये जयपुर आ चुका है। अब जयपुर से देखो ये फ्लाइट आ रही है मुंबई की तरफ, हमने मुंबई डाला था। तो ये देखो इसको आप जूम भी कर सकते हो और कैसे भी करके आप इसको देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम यहाँ पर मुंबई पर आ चुके हैं।
तो अब मुंबई से हम वापस जयपुर आ रहे थे, तो जयपुर के लिए हमने कार बुक किया था, तो यह हमारी कार आ गई है। तो दोस्तों आप इस तरीके से कोई भी लोकेशन, कौन से भी कंट्री, आपका जो भी शहर पड़ता है वहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो।
वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपका कोई सुझाव है तो नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि आगे हम और भी बेहतरीन वीडियो आपके लिए बना सकें। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Good bye, see you, bye bye.